गाइज यह कहानी एक ऐसे आदमी की है जिसे एक एडल्ट बैप साइट में अपनी छोटी बेहन की पॉन किलिफ मिल जाती है जिसे देखकर वो इसकी तरफ सेक्सोली अट्रेक्ट हो जाता है और आखिर में इसके साथ इंटीमेट हो जाता है गाइज मुवी का नाम सिस्टर आफ मायर है जो की 2012 की एक अडल्ट सेक्स ड्रामा मुवी है मुवी की सुरुवात ओल्लीवर नाम की एक आदमी से होती है जो एक अडल्ट बैप साइट में कुछ पॉन किलिफ देख रहा होता है ओल्लीवर एक यंग फिलम मेकर होता है और वर एसकर क सेपलने कारण पूंचती है और पुंचने पर आरूजीवर बताता कि वो यहाँ पर अपने दोस्तों और ताप extending अदूबर बैटता यहां पस्ते ने गर पहुंचते ही और अरूरा की मा जूलिया से मिले बिना ही वहाँ से बापे जाने लगता है। और उलिवर को पैदल देखकर अरूरा उसे अपने कार की चाविद देती है क्योंकि और कुछ दिनों के लिए यहां आया था। इसके बाद ओलीवर अरूरा की कार लेकर वहां से चला जाता है। बगले दिन हम देखते हैं कि ओलीवर अरूरा से मिलने उसके घर आता है। जहां ओलीवर और अरूरा आपस में काफी बात करते हैं। एक दूसरे से बात करते समय ओलीवर को पता चलता है कि अरूरा ने अपने पुराने वाइफरेंड इवो को छोड़ दिया है और उसके नए वाइफरेंड का नाम कारलो है कुछ टाइम बाद अपनी माँ जूलिया के बुलाने पर अरूरा वहां से चली जाती है तबी ओलीवर मौका देखकर अरूरा के कमरे में एक स्पाइक कैमरा लगा देता है इसके बाद ऑलीवर जूलिया और अरूरा के साथ लंच करता है अरूरा की मा को ऑलीवर बिल्कुल भी पसंद नहीं था अगले दिन जूलिया अरूरा को लेने उसके कॉल ले जाती है क्योंकि अरूरा की जूलिया को और लीवर एक मतलबी इंसान लगता था अगली सोभा और लीवर अरूरा को एक गेप्ट भीचता है जिसे अरूरा अपने कमरे में ले जाकर खोड़ती है लेकिन दूसरी तरफ और लीवर स्पाइक कैमरे की मदद से यह सब कुछ देख रहा होता है अगले दिन औ अरूरा अपने वाइबरेंड कालो के साथ intimate हुई थी और पास में चलिख जाती है जहां नसे की हालत में अरूरा और आरलीवर आपास में किस करते हैं और काफी करीब आ जाते हैं लेकिन यहां पर उसे अरूरा थोड़ी सेड नजराती है तभी और लीवर अरूरा को कॉल करता है और उसे किस के लिए मावी मंगता है जहां अरूरा कहती है कि इसमें तुम्हारी गलती नहीं है वो बस अपने फाइनल एक्जाम को लेकर परिसान है अगली सुभा अरूरा अर पसमें लंच में जाने का प्लान बनाते हैं जब और लीवर तयार होने के लिए अपने कबरे में चला जाता है तब अरूरा को ऑलीवर के कैमरे में एक पॉन्ड किलिप मिलती है इसके बाद दौनों लंच पर चले जाते हैं जहां पर अरूरा कहती है कि वो अपने वाइफर कालो को ज़्यादा पसंद नहीं करती लेकिन साथ ही वो ओलिवर से उस पॉर्ण किलिप के बारे में पूचती है ओलिवर बताता है कि वो पॉर्ण किलिप उसकी गलफरेंड केरन की है और उसे ऐसी पॉर्ण किलिप के चुआने का बहुत सौक है यहां ओलिवर अरौरा से पुंचता है कि तुमने कभी ऐसे बीडियो सूट करवाए है अरौरा कहती है कि उसके पुराने वायाब फ्रेंड फ्रेंड एवो ने ऐसे वीडियो सूट किये थे जिनें वो अपने साथ लेकर चला गया और लीवर अरूरा को अपने साथ घर ले जाता है और उसे उसकी और उसके वाई फ्रेंड की पॉन्ट किलिफ दिखाता है जो कि उसने स्पाइक कैमरे की मदद से सूट की थी यह देखकर अरूरा काफी ज़्यादा गुसा हो जाती है और लीवर से कहती है कि मैं तुम्हारी सिस्टर हूँ लेकिन लीवर यहाँ पर कहता है कि तुम मेरी हाफ सिस्टर हो तभी अरूरा गुसा होकर वहाँ से चली जाती है और अपनी फ्रेंड नैटली से इसके बारे में बात करती है नैटली और लीवर को पसंद करती थी इसलिए वो इस पर कोई भी रियक्शन नहीं देती रात को अरूरा अपने कमरे में स्पाइक कैमरा ढूनने की कोस्स करती है और उसे वह कैमरा मिल जाता है लेकिन वो यहाँ पर कुछ नहीं करती उपर से और लीवर को अपनी तरफ एट्रेक्ट करने के लिए स्पाइक कैमरे के सामने अपने वाइफरंड कारलो के साथ इंटिमेट होती है जिसे देखकर और लीवर को काफी मजादा अगले दिन और लीवर अरूरा कारलो और नैटली एक साथ पिकनिक में जाते हैं जहां पर और लीवर चुके से अरूरा को फूर्सफली किस कर लेता है पहले अरूरा उसे मना करती है लेकिन बाद में वर खुद और लीवर को किस करने लगती है तब ही कारलो इस सब कुछ देख लेता है और वहां से चला जाता है उसके बाद और लिवर और अरूरा अपस में दौनों कार में ही इंटिमेट होते हैं फिर इसके बाद अरूरा घर पहुंच जाती है जहां पर कारलो ने उसकी मॉम जूलिया को सब कुछ बता दिया होता है जूलिया अरूरा को मारती है और उसे कमरे में बंद कर देती है दूसी तरफ कारलो ओलिवर की घर जाकर उसे काफी जाता मारता है साथ में ओलिवर का लैप्टॉप भी तोड़ देता है अरूरा की माँ अरूरा को समझाने की कोसित करती है लेकिन अरूरा अपनी मा जूलिया से कहती है कि वो ओलीवर से प्यार करती है इसके बाद जूलिया अरूरा को एक साइकार्टरस के पास ले जाती है साइकार्टरस अरूरा से ओलीवर के बारे में पूछता है अरूरा बताती है कि ओलीवर एक अच्छा इंसान है और वो उससे बहुत समय पहले से ही प्यार करती है और वो उसके साथ लाइब बिताना चाहती है इसके बाद वहाँ से बापस आते समय अरूरा कार से भाग कर ओलीवर के पास उसके घर आ जाती है जहां पर ओलीवर अरूरा अरूरा यहां पर अपने private part को save कर रहे होती है इसके बाद अरूरा उठकर camera को बंद कर देती है अगले दिन Oliver को एक letter मिलता है जो अरूरा को होता है जिसमें अरूरा के कुछ private part के बाल होते हैं और गाइस यहींपर movie end हो जाती है गाइज आपको अगर मूवी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग ऐसके दो हुआ है हुआ है